हम अपनी फोर फिफ्थ वीडियो जो कि है इंट्रोडक्शन टू डेटा बेस कर रही है पिछले चार जो videos हैं उन पे, कि आज हम फर्स्ट टाइम अपना एक रियल डेटा लेके बात करेंगे। आप इसको किसी में भी कर सकते हैं, बहुत सारी लैब्स अवेलेबल हैं। अगर आप OpenIntro की बुक पे जाएंगे तो you will find so many things. तो एट द मोमेंट हम जो है वो आपको जो बताने जा रहा हूं मैं वो होगा बेस की बजाय R tidyverse Jamovi. तो आपके पास आप Jamovi यूज कर सकते हैं। मैं Jamovi आपको थोड़ा सा डिमॉन्स्ट्रेट करूंगा, मैं STATA के थ्रू भी आपको ये करके दिखाऊंगा। तो अगर आप उस OpenIntro बुक की लैब के लिंक पे जाएं तो वहां पे ये data dot D T A available है। आप उस डेटा को देखिए तो वो आपको New York city flights data 2013 का मंथली अवेलेबल है, जिसके वेरिएबल्स क्या हैं। उन वेरिएबल्स को देखने के लिए आप अगर डिस्क्राइब की कमांड लगा दें तो ईयर आपका कौन सा था, month, day, departure time, departure delay, arrival time, arrival delay, carrier means वो कौन सी एयरलाइन थी, टेल नम, फ्लाइट आपके पास जो है ओरिजिन उसका कि न्यूयॉर्क सिटी के दो एयरपोर्ट से वो चली या वहाँ से अलास्का से या किसी और यूएस की स्टेट से वहाँ पे आई। ये 2013 का डेटा है। एयर टाइम कितना था, डिस्टेंस कितना था, आवर्स मिनट्स में कितना था। तो बेसिकली ये आपके पास वेरिएबल्स हैं, इसमें से कुछ वेरिएबल्स जो है वो कंटिन्यूस हैं, कुछ डिस्क्रीट हैं, कुछ आपके पास कैटेगोरिकल हैं। तो अगर आप किसी वेरिएबल के बारे में देखना चाहते हैं STATA में तो क्या कर सकते हैं, आप जो है वो अगर कोड बुक की कमांड दे दें और आप कह दें मंथ, तो ये आपके पास जो है हमें पता चल जाएगा कि रेंज इसकी एक से लेके बारह तक है और ये न्यूमेरिक वेरिएबल है और ऑब्वियसली ये एक डिस्क्रीट वेरिएबल है। तो यहाँ पे परसेंटाइल्स की कोई ख़ास सेंस नहीं है, ये जस्ट वन से लेके ट्वेल्व तक वेरिएबल्स बनते हैं। तो आप अब हम इस डेटा को अगर ब्राउज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक कर दें डेटा एडिटर पे, या डेटा ब्राउज करना है तो डेटा एडिटर ब्राउज लिख दें, या यहाँ पे बी आर जस्ट लिखेंगे तो एक न्यू विंडो ओपन हो गई जिसमें आपको ये सारे का सारा डेटा नजर आ रहा है। तो ये 2013 का साल है, मंथ कौन सा था, डे ऑफ दैट मंथ कौन सा था, departure time, departure delay, arrival time, arrival delay, carrier कौन सी, कौन सी एयरलाइन थी, उसका जो शॉर्ट नाम, tail num, flight number, origin, John F Kennedy airport था, लॉस एंजलिस को जा रही थी, जॉन एफ कैनेडी से जो है वो कहीं और जा रही थी, आपके पास डेस्टिनेशन उसकी क्या थी, अराइवल टाइम कितना था, डिस्टेंस कितना था। तो you can work with this. अभी जो अब हम अपनी उस लैब के पहले क्वेश्चंस पे जाते हैं। मैंने दोबारा से बता दूं कि ये लैब्स अवेलेबल हैं STATA में, Jamovi में, R base में, R tidyverse में और बहुत सारी। तो मैं यहाँ पे आपको तीन में डिमॉन्स्ट्रेट करने जा रहा हूँ, STATA, R tidyverse, R में जो R studio tidyverse और Jamovi। तो ये STATA में हम देख रहे हैं। अब हमारा पहला सवाल जो पूछा गया है, पहला सवाल हमें ये, हमने ये देख लिया कि डेटा कैसे है। पहला सवाल है कि जी आप डिपार्चर डिले का ग्राफ बनाएं। अब डिपार्चर डिले का अगर आप पिछली videos रिकॉल करें तो डिपार्चर डिले यहाँ पे आपके पास जो है वो एक कंटिन्यूस वेरिएबल है, ठीक है जी। कोड बुक आप यहाँ पे डिपार्ट डिले, तो ये एक कंटिन्यूस वेरिएबल है। तो अब आपके पास ये मिनट्स में है, तो अब आप इसको जो है वो आ, इसकी इसको कंटिन्यूस वेरिएबल की जो ग्राफ होता है वो कैसे बनता है, हिस्टोग्राम में। तो चाहे यहाँ पे कमांड दे दें, तो जिन दोस्तों को अभी नहीं पता वो सिंपली यहाँ पे जाइए ग्राफिक्स हिस्टोग्राम, इस हिस्टोग्राम में आप ड्रॉप डाउन वेरिएबल मांगे, ड्रॉप डाउन वेरिएबल है हमारा डिपार्चर डिले, डिपार्ट डिले, ये हमारा वेरिएबल हो गया departure delay. Number of bins को इस वक्त हम कुछ नहीं कर रहे और हमने जस्ट अगर ओके करेंगे तो ये विंडो क्लोज हो जाएगी, अगर सबमिट करेंगे तो ये विंडो हमारे सामने जो, जो है ओपन रहेगी। तो आपको अगर कमांड नहीं पता तो ये आपके पास जो है वो डिपार्चर डिले की हिस्टोग्राम आ गई। तो यहाँ पे उसने 21 बिन्स दी हैं, बिन्स जो है 45 बिन्स दी हैं। तो एक ये था कि आप यहाँ पे कमांड दे देते तो भी यही रिजल्ट आते। हिस्ट अगर आप पहली चार लेटर्स लिख दें तो उसको समझ आ जाती है। तो अगर आप इसको डिपार्ट डिले ये अगर आप यहाँ पे लिख देते तो भी हमारे पास वही वाली हिस्टोग्राम आ जाती। अब ये जो STATA की विंडो होती है इसका बहुत फायदा रहता है, जिसको हमने क्लोज नहीं किया। अब आप यहाँ पे पहला उसने सवाल पूछा है कि नंबर ऑफ हिस्टोग्राम बना दें, वो हमने बना दी। उसने कहा जी नंबर ऑफ बिन्स अगर 10 डिफॉल्ट हमने 45 ली हैं, अगर उसके बजाय आप 15 लें तो क्या होता है। तो ये हमारे पास नंबर ऑफ बिन्स हो गई। हमने कहा कि नंबर ऑफ बिन्स को ना बहुत स्मॉल होना है ना बहुत लार्ज होना है। तो यहाँ पे देखें ये एक क्लियरली सिक्योर्ड डिस्ट्रीब्यूशन है और तो कुछ फ्लाइट्स ऐसी हैं जो बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ मिनट्स डिले हुई, एक हज़ार प्लस मिनट्स भी, बारह तेरह सौ मिनट्स भी डिले हुई। तो ये आप जो है वो इसको देख सकते हैं।
अब अगर नंबर ऑफ बिन्स और अगर आप कमांड के थ्रू करेंगे तो ये देखिए साथ साथ ये कमांड बन रही हैं। दूसरा उसने पूछा कि नंबर ऑफ बिन्स अगर आपके पास जो है 150 हो जाए तो हमने यहाँ पे 150 बिन्स बना दी। तो आप देखिए तो इट्स टू मैनी बिन्स। तो हमने ये कहा था कि नंबर ऑफ बिन्स ना बहुत कम होनी चाहिए ना नंबर ऑफ बिन्स बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। तो अभी तक हमने जस्ट ये देखा कि New York city flights data क्या है, उसको हमने डिस्क्राइब किया। मैं दोबारा से यहाँ पे डिस्क्राइब कर देता हूँ। तो ये डेटा को जब हमने डिस्क्राइब किया तो हमें पता चला कि there are 32,735 observation, 16 variables और हर वेरिएबल की टाइप लॉन्ग है, डबल डबल मैंने आपको बताया था कि कंटिन्यूस वेरिएबल होता है। तो ये जो डिपार्चर डिले है ये डबल है, एट टाइम डबल, यानी कि ये वो वेरिएबल्स हैं जिसकी अगर सिंगल वेरिएबल का ग्राफ बनाना होगा तो हमें हिस्टोग्राम बनानी है। स्ट्रिंग वेरिएबल की हमें जो है वो बार चार्ट या उस तरह से आपको लेके चलना है। So far so good, let's move. अब अगला सवाल ये है कि जी आप जो है वो डेटा को समराइज करें, लेकिन डेस्टिनेशन पहले हम सारे डेटा को समराइज कर देते हैं डिपार्चर डिले को। तो आप देखिए तो ये STATA वगैरह में ये आसानी है कि आप इन कमांड्स के थ्रू जा सकते हैं। समरी स्टेटिस्टिक्स, तो यहाँ पे समरी स्टेटिस्टिक्स में हमने वेरिएबल मांग लिया डिपार्चर डिले, तो ये आपके पास डिपार्चर डिले आ गया और यहाँ पे हमने इसको कह दिया जी सबमिट। तो आपको यहाँ समरी स्टैट्स मिल गई जिसमें आपको ऑब्जर्वेशंस मिल गई, मीन मिल गया, स्टैंडर्ड डेविएशन मिल गया, मिनिमम मैक्सिमम। तो यहाँ देखें तो स्टैंडर्ड डेविएशन बहुत ज़्यादा है, मीन डिले अगर 12 मिनट है तो स्टैंडर्ड डेविएशन 40 है। तो ये आगे चल के हम देखेंगे तो यहाँ से जो चीज़ हमें नज़र आ रही है कि और हमने अभी ग्राफ से भी देखा कि ये डेटा सिक्योर्ड है, तो इसके लिए फिर हम थोड़ी सी डिटेल भी मांग लेते हैं। तो अगर इसी चीज़ को हम जो है वो डेटा की डिटेल मांग लें तो डिस्प्ले एडिशनल स्टेटिस्टिक्स, तो that can be very interesting one. तो आप देखिए तो अब हमारे पास वन परसेंटाइल भी डिक्लेयर हो गया, मिनिमम वैल्यू होगी, fifth percentile, twenty fifth percentile, fiftieth percentile, seventy fifth percentile, maximum value. तो ये आपके पास मीन आ गया 12 और मीडियन क्या आया है, मीडियन इज माइनस टू। तो आप देखिए तो ये सिक्योर्ड थी राइट पे, तो मीन जो है वो राइट पे शिफ्ट हो गया, जबकि मीडियन तकरीबन वहां पे माइनस टू के करीब रहा। सिक्योरनेस कर्टोसिस हमने अभी डिस्कस नहीं की, अभी तक हमने सिर्फ कोई कंडीशन नहीं लगाई, कोई कुछ नहीं किया। अब अगर उसका अगला सवाल ये है कि आप इस डेटा को समराइज करें, अगर फ्लाइट्स जो है वो लॉस एंजलिस से डिपार्ट की थी, अगर उनको उनका जो है वो जो आपकी जो डेस्टिनेशन है वो हाँ न्यूयॉर्क से वो लॉस एंजलिस गई। तो इसका तरीक़ेकार क्या है कि अब हम यहाँ पे वही वाली, तो यहाँ पे जो आपने, मैं दोबारा से रिकॉल कर देता हूँ ताकि आप लोगों को ये देखिए, मैं स्टेटिस्टिक्स में गया, यहाँ से समरी में, यहाँ से आपके पास समरी स्टेटिस्टिक्स आ गया। ये डिपार्चर डिले हमने मांग लिया था। अब हम बाय आर इफ कहते हैं, हम कहते हैं जी कि अगर आपका वेरिएबल, ये देखिए ऊपर ये एक वेरिएबल गिवन है डेस्टिनेशन, यहाँ पे ये देखिए वेरिएबल क्या गिवन है डेस्टिनेशन। अगर आपकी डेस्टिनेशन जो है डबल इक्वल, याद रखिए जब भी इफ एंड ओनली इफ, तो डबल इक्वल। तो अब हम ये कह रहे हैं कि जी चूंकि ये स्ट्रिंग वेरिएबल है तो स्ट्रिंग वेरिएबल को इन्वर्टेड कॉमास में लेके जाना है, तो हमने कहा जी सबमिट कर दो। तो इसने आपको सिर्फ वो वाली फ्लाइट्स दे दी। अगर आप देखें इसकी पहले तो ये आपके पास जो है वो वाली फ्लाइट्स आ गई पंद्रह, एक हज़ार पाँच सौ तिरासी जो कि लॉस एंजलिस गई न्यूयॉर्क सिटी से, ठीक है, तो न्यूयॉर्क के दोनों एयरपोर्ट से। तो उसका डेटा, उसका बिहेवियर कैसे शो हो रहा है, तो वो इस तरह से आपके पास चल पड़ा। आगे चलते हैं जी। अब इससे अगला सवाल हमारा है कि जी आपके पास जो है, और डिटेल समरी भी ले ली है और हमने शॉर्ट समरी भी ले ली है। तो ये कमांड्स आपकी यहाँ पे सारी की सारी जो है ये कमांड्स यहाँ पे रिकॉल, अगर मुझे लास्ट कमांड में कोई इशू आया था तो ये देखिए लास्ट कमांड मेरी रिकॉल हो गई। आप उस पर क्लिक करेंगे तो लास्ट कमांड आ जाएगी। अगर मुझे डिटेल नहीं चाहिए तो मैं यहाँ से डिटेल को रब कर दूंगा, वो जो वहां पे आपने कहा था एडिशनल स्टेटिस्टिक्स, तो ये आपके पास जो है, तो चाहे उधर से करेंगे तो कमांड इधर आ जाएगी या इस कमांड को रिकॉल करें तो रिजल्ट्स आ जाएंगे। अब अगला हमारा सवाल ये है, और वो मैं कमांड के थ्रू इसलिए कर रहा हूं ताकि आपको एक बात समझ आए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि जी अगर आपके पास डेस्टिनेशन एसएफओ है और मंथ जो है वो सेकंड है, आपके पास डेस्टिनेशन क्या है, डेस्टिनेशन आपकी लग्जमबर्ग नहीं है बल्कि एसएफओ है, एसएफओ और मंथ एंड मंथ जो है वो क्या है डबल इक्वल टू, तो फिर क्या होगा? तो ये देखिए, तो अब आपके पास ये कमांड भी आपके पास शो हो जाती है कि जी summarise departure delay if destination double equal and month equal to, तो ये 68 फ्लाइट्स हैं जिनकी डेस्टिनेशन एसएफओ थी और वो सेकंड मंथ में वहां से डिपार्ट की।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जी वो फ्लाइट्स बताएँ जो कि अराइव, उनकी जो अराइवल थी वो डिलेड थी और उनकी डेस्टिनेशन डी सी ए थी। तो आप यहाँ पे देखिए, मैं इसी, इसी कमांड को लिख रहा हूँ। यहाँ पे मैं वेरिएबल का name arrival delay A R A double R और ये डेस्टिनेशन मैंने यहाँ पे चेंज कर दी if and only if D C A और मंथ मैंने कह दिया थ्री, तो ये मेरे पास आ गया। अब अगर हमें इसकी हिस्टोग्राम बनानी हो तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हिस्ट अगर लिख दूं, अगर मैं यहाँ पे जस्ट हिस्ट लिख दूं हिस्टोग्राम के पहले चार लेटर्स, तो इसको समझ आ जाएगी कि जी ये क्या कहना चाह रहे हैं। और मंथ इक्वल टू थ्री। तो आप ये देखिए तो ये डिस्ट्रीब्यूशन आपको एक सिक्योर डिस्ट्रीब्यूशन लग रही है। अब आपसे ये पूछा जा रहा है कि कौन सी मेजर आप इस पे प्रेफर करेंगे, मीन या मीडियन। तो हमारे, हमने ये बात देखी कि अगर डिस्ट्रीब्यूशन सिक्योर्ड हो तो median is relatively better measure than mean, क्योंकि मीन जो है वो शिफ्ट हो जाएगा लार्ज नंबर की तरफ, मीन जो है वो शिफ्ट हो जाएगा लार्ज नंबर की तरफ। तो इसी तरह से अब अगला एक सवाल वो पूछ रहा है कि जी आपके पास जो है वो, आ, आप जो है वो डेटा को जो है मंथ टू में जो फ्लाइट्स हैं, जो आपके पास जो डिपार्चर डिले है और उनकी डेस्टिनेशन एस एफ ओ थी, उसको आप सॉर्ट करके जो है वो लिख दें। तो हम यहाँ पे एक कमांड ले रहे हैं बाय सॉर्ट। इससे क्या होगा, मेरा डेटा जो है, जो नंबर है वो, वो मेरे पास जो है वो सॉर्ट होके आ जाएगा। तो समराइज करना है तो एस यू अगर लिख रहे हैं तो वो समराइज कर देता है। Departure delay if destination D S D S T double equal, और जो स्ट्रिंग वेरिएबल होता है, करेक्टर वेरिएबल होता है, जो कैटेगोरिकल वेरिएबल होता है, उसको हम इन्वर्टेड कॉमास में लिखते हैं एस एफ ओ, और मंथ हमारा क्या है, and month double equal three. तो ये मेरे पास जो है वो रिजल्ट्स आ जाते हैं सार्ट होके। आप इसको फर्दर जो है वो देखते रहिए, ठीक है जी। तो इसी तरह से आपके पास जो है वो हम ये कहते हैं कि अगर आपको ये पता हो अगर हाँ, कि जी जो है फ्लाइट ऑन टाइम आई है या कि फ्लाइट जो है वो डिले थी, तो यहाँ हम एक वेरिएबल जो कि पाँच मिनट्स के से लेस टाइम डिले है उसको हम कहते हैं ऑन टाइम है। तो अगर नया वेरिएबल जनरेट करना हो तो उसके बहुत सारे वेज हैं। एक तो ये है कि यहाँ पे आप कर दें data, create a data, create new variable. ये क्रिएट न्यू वेरिएबल में हमने कह दिया जी फ्लोट, और हमने कह दिया हमारा वेरिएबल क्या है कि जी आपके पास वेरिएबल है हमारा कि डिपार्ट टाइप कह लें, डिपार्ट टाइप और हमने ये कह दिया कि जी आपके पास जो है वो डिपार्ट टाइप जो है वन है, ठीक है तो if departure delay less than five minutes है। तो अगर डिपार्चर डिले जो है वो लेस देन फाइव मिनट्स है I am not sure but let me add it okay तो इसको थोड़ा सा हमें ये असल में इस कमांड को अगर यहाँ पे मैं करूँ तो डिपार्चर डिले हम कहते हैं वन अगर जो है डिपार्चर डिले जो है डिपार्ट टाइप जो है वन है ऑन टाइम है, अगर जो है वो आपके पास जो है डिपार्चर डिले जो है वो लेस देन फाइव मिनट्स हो तो if departure delay less than five minutes तो इसको हमें रिप्लेस यहाँ पे वो कहता है ये वेरिएबल पहले ही जनरेट हो गया रिप्लेस और तो अच्छा जी, और अब अगर आपके पास जो है वो डिपार्ट टाइम जो है वो ज़्यादा है पाँच मिनट से तो हम ये कह रहे हैं कि जी देन इसको जो डिपार्ट टाइप है इसको कह दो ज़ीरो। ओके आई थिंक ये वेरिएबल जनरेट करने में मसला हुआ। एनी लेट्स सी एक मिनट मुझे दें I I I look into it. तो मैंने उस वेरिएबल को ड्रॉप कर दिया डिपार्ट टाइप तो इसको मैं दोबारा से जनरेट कर रहा हूँ depart generate depart type equal to 1 if departure delay is less than 5 minutes. Okay, तो one thousand ten thousand three hundred fifty one flights तो इसी को अब मैं कर रहा हूं कि इसको ज़ीरो से रिप्लेस कर दो अगर हमारा जो है वो डिपार्चर डिले जो है वो मोर देन फाइव मिनट्स है। तो ये आपके पास जो है फर्स्ट लैब ऑलमोस्ट STATA में कैसे करनी है वो मुकम्मल होने जा रही है। तो डिपार्चर डिले हम कह रहे हैं मोर देन फाइव मिनट्स, तो जो फ्लाइट्स पाँच मिनट से कम कम डिले होगा उसको ऑन टाइम कंसिडर किया जाएगा और जो फ्लाइट्स इससे ज़्यादा होंगी उनको हम डिले कंसिडर करेंगे। फाइन जी। सो इससे आगे अब हमें ये कहा जा रहा है कि जी आप एक ग्राफ बनाएं और वो ग्राफ जो है वो आपके पास जो है डिपार्चर टाइप के लिहाज से हो। तो हमें पता है अब डिपार्चर टाइप ज़ीरो या वन है, तो ज़ीरो या वन वेरिएबल के लिए हमें क्या करना होता है कि आपको बार चार्ट बनाना होता है। कंटिन्यूस वेरिएबल हो तो हमें हिस्टोग्राम बनाना है। तो यहाँ पे आप इसको ग्राफ बना दें, graphics bar chart. Bar chart में हमारा जो वेरिएबल है वो कौन सा है, हमारा वेरिएबल है, ओके ये थोड़ा सा टाइम लेगा इसलिए मैं यहाँ पे डायरेक्ट कमांड के थ्रू कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हमने कह दिया जी कि आपके पास जो है graph bar over depart type और ओवर ओरिजिन।
आह। तो ये कमांड देखिए तो ओवर ओरिजिन और ओवर पहले मैं पेरेंथेसिस नहीं लगाए थे। तो ये आपके पास जो है वो तीन एयरपोर्ट्स जो है वो आपके पास जो है तो ये डिपार्ट टाइप जो है वो ज़ीरो मींस के जी डिलेड है वन मींस इन टाइम है डिलेड है इन टाइम है। अभी इससे ज़्यादा हम कुछ नहीं कहने जा रहे। फाइनली आपसे ये कहा जा रहा है कि जी आप स्कैटर प्लॉट बना दें, ठीक है, ये फाइनल पार्ट है इस लैब का। तो स्कैटर प्लॉट आप क्रिएट करें, वो स्कैटर प्लॉट क्रिएट करते हुए basic scatter plot departure delay और डिपार्चर अराइवल डिले में आप एक स्कैटर बना प्लॉट बनाएँ। ओके अराइवल डिले आएगा वर्टिकल एक्सिस पे कि एक फ्लाइट जो है वो अगर उसने डिपार्ट डिले किया था तो उसका अराइवल कैसे होगा? फाइन जी, इसमें हम इफ़ कंडीशन वो कहते हैं कि यहाँ पे अब देखिए बहुत सारी डेस्टिनेशंस थी तो वो तो फिर बड़ी जो है कॉम्प्लिकेटेड हम यहाँ पे एक सारे डेटा के लिए बना लें, ठीक है। अभी एक मिनट, एक सारे डेटा के लिए पहले बना लेते हैं, तो ये सारे डेटा सेट के लिए बन गया। तो ये बहुत सारी कंसंट्रेशन यहाँ पे है। एक यह है कि हम यहाँ पे ये कहते हैं कि जी अगर हमारी जो है वो कैरियर जो है, जो एयर कंपनी है वो कैरियर जो है वो इक्वल टू डबल ए है और ये वर्टिकल लाइन जो है ये आर शो करती है। कैरियर हमारी जो है वो डीएल एयरलाइन है और कैरियर हमारा जो है वो डबल इक्वल यू ए है। I hope so far so good. Okay, type mismatch है, कहीं हमारा कोई एरर आ रहा है। तो यहाँ पे छोटी सी ये काम नहीं देखिए इफ एंड ओनली इफ की कमांड में छोटा सा मसला आ गया, तो ये कैरियर डबल इक्वल डबल इक्वल ये चलेगा। तो आई होप और अभी भी कहीं और डबल इक्वल, यस ये पहले वाले में भी कैरियर डबल इक्वल नहीं था, सिर्फ इक्वल पुट किया था, तो उससे उसको इफ कंडीशन का नहीं समझ आती। I hope yes that's that's okay. तो ये आपकी STATA की लैब जो है यहाँ आप तक मुकम्मल होती है। तो जिन दोस्तों ने STATA की इस लैब को देखना है, STATA में करना है, वो STATA के थ्रू कर लें। जिन्होंने R और Jamovi के साथ करना है वो मेरी अगली लैब का जो है वो वेट करें। Thank you for watching, take care.